नमस्कार दोस्तों, welcome you all to our YouTube channel SSC ALLROUNDER. आज का ये वीडियो उन सभी दोस्तों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा जो कि CHSL 2020 में अपना DV करवाने वाले हैं, जिनका टाइपिंग टेस्ट क्लियर हो चुका है और जो DV करवाने जाएंगे नवंबर मंथ में, एक्सपेक्टेड जो नवंबर मंथ है उसमें शायद आपका DV होगा। तो उस मंथ में आप जो DV करवाने जाएंगे उन सभी के लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद सबके मन में यही क्वेश्चन है कि DV कैसे होगा, Documents kya chaiye, जो Option form आता है उसको कैसे भरना है, या वो कब आएगा, या कैसा होगा, DV के बाद Final result कब तक आ जाएगा, कम मार्क्स हैं तो DV देने जाएँ या नहीं जाएँ, ये सारे क्वेश्चन आपके माइंड में होंगे। तो इन सभी क्वेश्चन का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। वीडियो को अंत तक जरूर देखना, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो मैं बताऊँगा वो मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे होगी। मैंने CHSL 2018 और CHSL 2019 दोनों साल में अपना DV करवाया, तो इस मुझे इन चीज़ों के बारे में अच्छे से पता है कि क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है और क्या-क्या चीज़ें हमें चाहिए। तो आप वीडियो अंत तक ज़रूर देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे बहुत अच्छे और इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए आने वाले हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन बजा देना, क्योंकि आपके लिए आगे आने वाले वीडियोज होंगे कि Option form को कैसे भरें, कौन सी पोस्ट ऊपर रखें, पोस्टल असिस्टेंट चॉइस करें या LDC चुनें, या जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो एसएससी ऑफिस में कौन-कौन सी फॉर्मेलिटीज़ होती है, कौन-कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है, OBC certificate related क्या इश्यू रह सकता है, या आपकी आगे सर्किल एलोकेट और डिवीज़न लोकेशन जो होगी वो कैसे क्या होगी, कैसे पता चलेगा। तो इन सब के बारे में हम आपको बताते रहेंगे, अपडेट देते रहेंगे अपने Telegram चैनल के थ्रू भी और अपने YouTube चैनल के थ्रू भी। तो आप Telegram चैनल और YouTube चैनल दोनों को सब्सक्राइब कर लेना, आपको लिंक दोनों के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। YouTube चलते हैं आज के वीडियो पे। सबसे पहले बात करते हैं कि DV कैसे होगा। देखो, जैसे कल रिजल्ट आया है तो 10-15 दिनों में आपका जो DV का शेड्यूल है वो आ जाना चाहिए। लास्ट टू लास्ट 20 दिनों में आ जाएगा आपका DV का शेड्यूल कि आपका DV किस डेट को होना है या और कितने बजे आपको जाना है, किस बेस नंबर में जाना है और किस बोर्ड नंबर में आपको जाना है। ये सारा आपको एडमिट कार्ड आएगा, आपको उसमें सारा कुछ लिखा होगा और आपको पता चल जाएगा। उससे पहले लिस्ट भी आती है, मतलब एसएससी की साइट पे लिस्ट आ जाती है कि इस बंदे का इस टाइम को इतने बजे DV होगा, तो सारी वो लिस्ट भी आएगी और अलग से आपका एडमिट कार्ड भी आएगा। तो आपको उसके थ्रू पता चल जाएगा कि आपका DV कितनी तारीख को होना है। एक्सपेक्टेड मंथ यही है कि नवंबर में आपका DV होगा। नवंबर में किस डेट को होना है वो सब आपको पता चलेगा एसएससी की साइट से, और साथ ही साथ आपका एडमिट कार्ड आएगा, उसमें आपको सब लिखा होगा। तो ये सारी अपडेट आपको मिलती रहेगी हमारे Telegram चैनल पे। अब बात करते हैं, देखिए Documents kya chaiye. Documents कुछ अलग नहीं चाहिए, जो आपके पास अभी शायद अवेलेबल होंगे सारे डॉक्यूमेंट्स। टेंथ की मार्कशीट चाहिए, ट्वेल्थ की मार्कशीट, टेंथ और ट्वेल्थ के सर्टिफिकेट्स। पहले के टाइम में सर्टिफिकेट जो है वो टेंथ और ट्वेल्थ के अलग-अलग आते थे और मार्कशीट से अलग आते थे, पर आजकल जो है सर्टिफिकेट भी मार्कशीट के साथ होते हैं। तो टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट और इनके सर्टिफिकेट्स प्लस ग्रेजुएशन की, अगर आपने अपने हाईएस्ट जो मतलब आपने जो क्वालिफिकेशन दिखाई है वो अगर ग्रेजुएशन दिखाई है तो ग्रेजुएशन की मार्कशीट भी आपको लेके जानी है। और अगर आपने नहीं भी दिखाई है और आपने ग्रेजुएशन आप कर ली है तो अगर आप उसको शो करवाना चाहते हैं तो भी आप ग्रेजुएशन की मार्कशीट लेके जा सकते हैं। अगर नहीं आपने केवल ट्वेल्थ दिखाया है तो आपको कोई ज़रूरत नहीं है ग्रेजुएशन की मार्कशीट की। दूसरा आईडी, आपकी कोई भी आईडी, आधार कार्ड या पैन कार्ड, उसकी दो फोटोकॉपी, दो आपकी रिसेंट पासपोर्ट साइज फ़ोटो, एक आपका जो एडमिट कार्ड आएगा वो, और एक Option form की एक दो प्रति आप लेके जाएं, फोटोकॉपी लेके जाएं, एक Option form की एक दो। तो ये सब आपको चाहिए Documents. टेंथ ट्वेल्थ दोनों के सर्टिफिकेट, आईडी, दो photo, admit card, option form और एक आपका कास्ट सर्टिफिकेट। ओबीसी वालों के लिए ओबीसी का कास्ट सर्टिफिकेट और एससी कैटेगरी वालों के लिए एससी का। तो ये कास्ट सर्टिफिकेट आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। कास्ट सर्टिफिकेट रिलेटेड जो इश्यू आते हैं उनकी जो बातचीत है वो हम अगले video में करेंगे। अभी की video में हमने बात की कि ये Documents आपको चाहिए। अब बात करते हैं कि Option form. Option form दिख रहा होगा आपको स्क्रीन पे, ऐसा Option form आता है। ये CHSL 2019 का Option form है। इससे पहले मैंने CHSL 18 का भी DV करवाया तो उसका भी आपको Option form दिख रहा होगा स्क्रीन पे। तो ये है Option form. इनमें थोड़ा बहुत हो सकता है डिपार्टमेंट वाली जो लिस्ट है इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, हो सकता है कि एक दो डिपार्टमेंट कम हो गए हो या बढ़ गए हो, तो वो Option form आपका जब साइट पे आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा। पर ऑलमोस्ट Option form जो है ऐसा ही होना है। नीचे जो गिनती लिख रखी है एक दो तीन चार, वहाँ आपको अपनी चॉइस भरनी है कि आप पहली चॉइस पे कौन सा डिपार्टमेंट रखना चाहते हैं, दूसरे पे कौन सा रखना चाहते हैं, वो आपको उसमें भरना है। तो ये है Option form, आपको दिख रहा होगा। इससे रिलेटेड सारी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो हम आगे आने वाले वीडियोज़ में भी आपको बताते रहेंगे। तो ये Option form आपको दिख गया होगा, ऐसा Option form आएगा और आपको इसको भर के लेके जाना है एसएससी ऑफिस में। और इसी Option form के बेस पे जो वहाँ ऑफिसर बैठे रहेंगे वो आपकी जो चॉइस है वो कंप्यूटर में फिल कर लेंगे कि आपने पहले चॉइस कौन सी भरी है, दूसरी कौन सी भरी है, और नंबर वाइज सारी चॉइस अपने कंप्यूटर में डाटा फीड करते रहेंगे। फिर आता है देखो DV के बाद Final result. कल मैंने एक video बनाया था कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ से रिलेटेड भी बनाया था और साथ ही साथ ये भी बताया था कि आपका Final result कब आ सकता है। वो मैंने बताया था CHSL 2018 और CHSL 2019 के मेरे एक्सपीरियंस के बेस पे। तो आपको शायद कुछ लोगों को वो बात अच्छी नहीं लगी कि मैंने कहा कि दो से तीन महीने लग जाते हैं Final result में टाइपिंग के रिजल्ट के बाद। तो मैं उनको थोड़ा सा बता देता हूँ कि CHSL 2018 जो था उसमें आपका टाइपिंग का रिजल्ट आया था ग्यारह जून को और जो आपका Final result आया था वो तीस सितंबर को आया था। तो देख लीजिए कितना टाइम लगता है। CHSL 19 में देख लीजिए कि टाइपिंग का जो रिजल्ट था वो आया था आपका अट्ठाईस फरवरी को और जो Final result आया था वो दस मई को आया था। तो इसमें भी दो से तीन महीने के बीच का टाइम लगा है। तो मैंने यही बताया था कि जो Final result है वो दो से तीन महीने में आ जाता है, आप मैक्सिमम मान के चलिए दो से तीन महीने। तो इसी बीच में Final result आ, आ जाता है टाइपिंग के रिजल्ट के बाद। तो वो डाटा जो है मेरा 2018 और 2019 के CHSL के एक्सपीरियंस के बेस पर था। हो सकता है अभी एसएससी फास्ट काम कर रहा है तो हो सकता है कि चालीस दिन में आ जाए, पचास दिन में आ जाए, तो वो भी हो सकता है। पर वो एक मैक्सिमम टाइम था जो कि पिछले जो एग्जाम्स हुए थे उनके बेस पर मैंने बताया था आपको।
तो वो बात क्लियर हो गई होगी मैं समझता हूँ। अब बात करते हैं कि कम मार्क्स अगर आपके हैं तो DV करवाने जाएँ या नहीं जाएँ। देखिए सबसे पहले तो आपको मेरे इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा जिसमें एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैंने बताई है, तो आप देख लीजिए अगर आपके पास उतने मार्क्स हैं या उससे पाँच मार्क्स भी कम है तो भी आप DV करवाने जाइए। कुछ पता नहीं है कि हो सकता है कि कुछ लोग DV स्किप कर दें, सी जी एल बीस वाले भी निकल जाएँ, सी जी एल उन्नीस वाले निकल गए, तो कुछ हो सकता है कि आपके वहाँ चांस बन जाए। तो आप DV को स्किप मत करना, आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ज़रूर करवा के आना, क्या पता सिलेक्शन हो भी जाए, तो उस चांस को नहीं छोड़ना है। तो आपको DV करवाने ज़रूर जाना है अगर आपके उस कट ऑफ से पाँच मार्क्स कम भी हैं। यही था आज के वीडियो में, और आगे भी आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो आने वाले हैं अभी तक, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगे आने वाला कोई इंपॉर्टेंट वीडियो कहीं मिस ना हो जाए, क्योंकि आपकी जर्नी अभी बहुत है। अभी आपका DV होगा, फिर Final result आएगा, उसके बाद सर्किल एलोकेट होंगे, उसके बाद डिवीज़न एलोकेट होगी, फिर जाके ज्वाइनिंग होगी। तो इस बीच में कई सारी प्रॉब्लम्स भी आएगी, बीच में कभी सर्टिफिकेट इश्यू होगा, तो कभी कि सर्किल ने कोई नोटिस निकाला हमको पता नहीं चला, कभी ईमेल के थ्रू हमें पता चलेगा। तो ये सारी अपडेट्स जो है वो आपको मिलेगी हमारे Telegram चैनल के थ्रू और साथ ही साथ YouTube चैनल पर। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और हमारे Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में। आज के इस वीडियो में इतना ही, चलिए बाय, धन्यवाद।
मज़ा आया।